अगर आप अपने घर के पितरों पूर्वजों को मंदिर में बिठाना चाहते हैं तो कोशिश करें कि मंदिर में जहाँ दक्षिण पश्चिम का स्थान आ रहा है वहाँ नैऋत्य कोना वो मंदिर का होगा, वहीं पर आप अपने पितरों पूर्वजों की तस्वीर को रखेंगे। लेकिन पूजा करते समय या भोग लगाते समय ये ध्यान रखें कि जो उनके भोग रहते हैं पितरों के, वो अपने भोग अपने खाने में नहीं लिए जाते हैं और जो भगवान को भोग लगता है उस थाली को हम जो स्वयं भोजन करते हैं उसमें मिला दिया जाता है। तो पितरों के लिए एक छोटी सी प्लेट अलग से आप निकाल कर उसमें ही जो आप भोजन बना है उसको रखिए और भगवान की थाली परोस कर जब भगवान को लगाई तो उसी समय एक छोटी सी प्लेट में अपने पूर्वजों के निमित्त जो भोग रख रहे हैं वो वहीं पर रख दीजिए। और जब भोग पर्दा आप हटाएंगे, भोग उठाएंगे वहाँ से, तो भगवान को जो भोग लगाया था वो थाली अपने घर के भोजन में मिला लेंगे और जो पितरों के लिए आपने थाली रखी थी उसको किसी गाय को या जैसे पेड़ की जड़ में, जो बड़ा पेड़ अगर हो तो जैसे बड़ है, पीपल है, उसमें डालें तो, या फिर चीटा चीटी के लिए डालें। अगर छत पे कागा आदि आते हों तो उनके लिए डालें तो ये ठीक रहेगा। उसको अपने खाने में नहीं लिया जाता है, ये ध्यान रखते हुए आप कर सकते हैं। दिया भी जलाएंगे तो पितरों पूर्वजों का दिया अलग जलेगा, भगवान का दिया अलग जलेगा, ये आपको ध्यान रखना है। दिशा से लेकर भोजन और पूजा में ये चीज़ों का ध्यान रखना है। अगर तिलक लगाते हैं भगवान को तो भी ध्यान रखेंगे कि जिस तिलक की कटोरी में से पितरों पूर्वजों को तिलक लगाया जा रहा है उसको या तो फिर दूसरे दिन अमनिया करके धोकर फिर भगवान को लगाइए। अगर उसी में से आप रोज़ लगाते हैं तो आपको दो ऐसी डिब्बी कर लेनी चाहिए जिसमें एक में से आप पितरों पूर्वजों को तिलक लगाएं और एक में से भगवान को लगाएं। साधु।